Hello traders, welcome to Trendline Stocks once again today. देखिए, स्मॉल कैप सेक्टर से पैसे बनाना बहुत आसान नहीं होता। स्मॉल कैप सेक्टर यानी कि वो कंपनीज जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन दस हजार करोड़ से नीचे होता है, बहुत ही हाई वोलेटिलिटी भी होती है ऐसे स्टॉक्स के अंदर और रिस्क भी बहुत ज्यादा होता है। तो इस स्मॉल कैप सेक्टर के अंदर देखिए बहुत समझदारी से आपको स्टॉक्स चुनने चाहिए, खासकर कंपनीज जो काफी पुरानी है, ऐसे स्ट्रक्चर्स को आपको देखना चाहिए और उनकी डेट लायबिलिटीज कितनी है, प्रमोटर्स की होल्डिंग कितनी है, प्लेज प्रमोटर्स की होल्डिंग कितनी है, वो सारी चीजें चेक करना जरूर बनता है। यहां पर इस वीडियो में मैं आपके सामने लेके आया हूं RAIN इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो अनदर एक बहुत पुरानी कंपनी है और इनफैक्ट इनके जो तीन बड़े नीश हैं जिनके अंदर ये काम करती है, वहां पर ये मार्केट लीडर्स की तरह अपनी पोजीशंस को कायम किए हुए है। हालांकि फंडामेंटल्स की बात करूंगा तो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है उसमें देखना कि ये स्टॉक अभी अपनी बुक वैल्यू से नीचे मिल रहा है। इसके बाद में इकतालीस परसेंट से ज्यादा की यहां पर प्रमोटर्स की होल्डिंग है, जिसमें से जीरो प्लेज प्रमोटर होल्डिंग है। लेकिन वहीं अगर आप डेट देखेंगे तो आठ साढ़े आठ हजार करोड़ का डेट है कंपनी के ऊपर, जबकि मार्केट कैपिटलाइजेशन तकरीबन साढ़े चार हजार करोड़ है। तो ये मोटा मोटी फंडामेंटल्स हैं, लेकिन यहां पर मैं क्लियरली आपको एक टेक्निकल स्ट्रक्चर दिखा रहा हूं इस कंपनी के अंदर जो इसने मार्च से लेकर अभी तक बनाया है, और उसी के बेसिस पर हम लोग कोशिश करेंगे वो लेवल्स फाइंड आउट करने की जहां से पैसा बन सकता है एज ए पोजीशन ट्रेड। चलिए तो मैं सीधे आपको इसके चार्ट्स पर लेके चल रहा हूं और वहां पर देखने की कोशिश करेंगे क्या कुछ अभी इसके स्ट्रक्चर्स हमें बता रहे हैं। तो ये है आपके सामने intraday charts Rain Industries Limited के। यहां पर आप देखेंगे अगर इसका आरएसआई में थोड़ा सा नीचे कर दूं थोड़ी देर के लिए तो बहुत क्लियर व्यू है कि ये मार्च के लो से लगातार higher highs and higher lows की सीरीज बनाता जा रहा है, यानी कि लगातार इसके जो टॉप है वो ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और इसके जो लो पॉइंट्स हैं वो भी ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। और एक अप ट्रेंड की देखिए यही निशानी होती है कि लगातार इसके higher highs and higher lows बनते चले जाएं। उसी के हिसाब से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अगर आप बना लेते हैं तो आपको बहुत आसान हो जाता है एंट्री और एग्जिट लेवल्स के साथ ट्रेड करने के लिए। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये रेड लाइन जो मैंने यहां पर ये थिक लाइन ड्रॉ की है, ये एक लॉन्ग टर्म की सपोर्ट लाइन है। इस लाइन से नीचे ये स्टॉक नहीं आ रहा है। और देखिए मैंने पॉइंट्स भी यहां पर ऑलमोस्ट एक दो तीन पॉइंट्स यहां पर मैंने टच किए हैं, यानी कि मेरी जो trend line है वो भी काफी ज्यादा कन्विक्शन के साथ में इस चीज को बता रही है कि ये एक सपोर्ट की लाइन है जिसको ये स्टॉक नीचे की तरफ नहीं ब्रेक करता है। इसके बाद देखिए यहां पर एक ऊपर की तरफ मैंने ग्रीन लाइन भी ड्रॉ करी है, थिक लाइन है ये भी, ये इसके रेजिस्टेंस लेवल को बता रही है। कब से मैंने ड्रॉ करी है?
जुलाई 2020 ऑनवर्ड्स। जुलाई 2020 ऑनवर्ड्स जब से एक नई ट्रैजेक्टरी के अंदर पहुंचा है, तब से दो बार इस लाइन को इस स्टॉक ने टच किया, लेकिन ऊपर की तरफ ये इसे क्रॉस नहीं कर पाया। यानी कि ये एक लॉन्ग टर्म की रेजिस्टेंस लाइन है जहां पर मुझे दो मीटिंग पॉइंट्स मिल रहे हैं इस स्टॉक के लिए। यानी कि अगर आप कहें तो ये स्टॉक एक वेज शेप के अंदर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है, लगातार higher highs and higher lows की फॉर्मेशन इस स्टॉक के अंदर बनती जा रही है। यानी कि देखिए, अगर ये यही ट्रेंड फॉलो करता है तो ये स्टॉक इस रेड लाइन से नीचे नहीं जाएगा और इस ग्रीन लाइन से ऊपर नहीं जाएगा। सिंपल वे में मैं ये कह सकता हूं। लेकिन देखिए, ये एक एजम्पशन है, ट्रेडिंग सेटअप है और हमें दिमाग में लेके चलना चाहिए कि कभी भी ये नीचे की सपोर्ट लाइन या फिर ऊपर की रेजिस्टेंस लाइन ब्रेक हो सकती है। फिलहाल अगर हम इन्हीं को सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मानते हैं तो आप ये मान के चलिए कि ये स्टॉक के अंदर अभी वापस से एक तेजी बन सकती है इस ग्रीन लाइन की तरफ, जो कि आज की तारीख में अगर हम कैलकुलेट करें, आज की तारीख में मेरा मतलब है लास्ट ट्रेडिंग सेशन 12 फरवरी के हिसाब से अगर कैलकुलेट करें तो वो निकल के आ रहा है 163 रुपीस के आसपास। तो यानी कि अभी इसके अंदर पोटेंशियल काफी ज्यादा बन सकता है अगर आप यहां से इन करंट लेवल से भी बाय करके चलते हैं तो। देखिए, अगर इस ट्रेड सेटअप को हम लोग फॉलो करें तो जब भी ये स्टॉक इस ग्रीन लाइन को टच कर जाए उसके बाद आपको यहां से एग्जिट ले लेना चाहिए, और जब भी ये स्टॉक इस रेड लाइन के नीचे की तरफ निकलने की कोशिश करे तब भी आपको एग्जिट ले लेना चाहिए। यानी कि आपका जो दायरा है वो इस रेड और इस ग्रीन लाइन के बीच में रहना चाहिए एक ट्रेडिंग सेटअप के लिए। तो इस तरीके से देखिए यहां पर ट्रेडिंग सेटअप बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और अगर मैं आरएसआई की बात करूं, क्योंकि टेक्निकल इंडिकेटर्स के बिना आपको कोई भी ट्रेड नहीं लेनी होती है जब तक दो तीन टेक्निकल इंडिकेटर्स कंफर्म ना कर दें कि आपको इन लेवल्स के ऊपर बाइंग करनी है, इन लेवल्स के ऊपर एग्जिट लेनी है, तब तक आपको देखिए एग्जिट और एंट्री लेवल डिफाइन नहीं करने चाहिए। और देखिए 50 पॉइंट से ऊपर इसका आरएसआई इस वक्त फ्लोट हो रहा है, हालांकि ये थोड़ा सा कमजोर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी मैं ये समझता हूं क्योंकि अभी भी स्टिल जो इसकी ऊपर की ग्रीन लाइन है यानी कि रेजिस्टेंस लेवल है वो बहुत दूर है और ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा सकता है, तो डेफिनेटली हम यहां से बाइंग पोजीशंस बना सकते हैं। आपका क्या होना चाहिए इसका टारगेट वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए, अगर आप 135 रुपीस के करंट लेवल से बाइंग करते हैं तो आपका टारगेट होना चाहिए अप्रोक्सीमेटली 160 रुपीस का, और आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो एग्जैक्टली ये रेड लाइन ये होना चाहिए अप्रोक्सीमेटली 120 रुपए का। तो 120 रुपए के स्टॉप लॉस के साथ में 160 रुपए का टारगेट आपको RAIN इंडस्ट्रीज के अंदर रखना चाहिए इन करंट लेवल से। और पोजिशनल ट्रेड के हिसाब से देखिए मैं समझता हूं कि 15 दिन से लेके महीने भर का टाइम भी आपको ये लेवल्स अचीव करने में लग सकता है। तो देखिए, अगर आप स्मॉल कैप के अंदर कोई ऐसा स्टॉक देख रहे हैं जो एक डिफाइंड पैटर्न के अंदर कामकाज कर रहा हो, रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल उसके डिफाइंड हो चुके हों, तो डेफिनेटली RAIN इंडस्ट्रीज आपके लिए वो स्टॉक है। लेकिन आपको बताना चाहूंगा कि वॉल्यूम्स इसके अंदर कुछ खास रहते नहीं है। इसका मतलब ये है कि बहुत हाई वोलेटिलिटी आपको यहां से एक्सपेक्ट नहीं करनी चाहिए। केवल एक सेफर ट्रेड के लिए आप इसके अंदर डेफिनेटली पोजीशंस बना सकते हैं। ये एक है पहला ऑब्जर्वेशन। उसके बाद में एक और इंपॉर्टेंट चीज, देखिए पैटर्न भी बनते हैं और पैटर्न को भी हमें यहां पर भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि पैटर्न जो होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखिए ये स्टॉक लगातार मार्च से एक अप ट्रेंड के अंदर है और अगर आपने हेड एंड शोल्डर पैटर्न पढ़ा हो तो यहां पर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न की फॉर्मेशन बनने के लिए तैयार है। ये अगर आप देखेंगे इसका जो है लेफ्ट शोल्डर है, उसके बाद ये हेड है और उसके बाद ये राइट शोल्डर है। यानी कि अगर ये सेटअप कंप्लीट होता है तो अब इस स्टॉक के अंदर गिरावट आ सकती है और भी ज्यादा। यानी कि क्या अगर मैं नेक लाइन ड्रॉ करता हूं, देखिए नेक आपको पता होना चाहिए बेसिकली किस तरीके से हेड एंड शोल्डर और inverted head and shoulders pattern काम करते हैं। अगर मैं इसकी नेक लाइन बनाता हूं तो इसकी नेक लाइन मुझे यहां पर मिल रही है ये तकरीबन एक सौ अट्ठाईस रुपए के आसपास। तो अगर ये स्टॉक एक सौ अट्ठाईस रुपए को यहां पर नीचे की तरफ काट देता है तो फर्दर इसके अंदर एक बड़ी गिरावट देखी जा सकती है। तो आपको दोनों तरीके से पैटर्न के हिसाब से भी, कैंडलस्टिक की फॉर्मेशन के हिसाब से भी और trend line के हिसाब से भी देखना चाहिए किसी भी स्टॉक को क्या बेस्ट सुटेबल पैटर्न इसके अंदर नजर आ रहा है। तो यहां पर देखिए पहला मैंने आपको दिखाया उस सपोर्ट लाइन और रेजिस्टेंस लाइन के हिसाब से क्या सेटअप बैठ रहा है, लेकिन अगर आप पैटर्न की फॉर्मेशन पे जाते हैं तब हमें यहां पर यह चीज पता चल रही है कि अभी आपको वेट करना चाहिए और एक सौ अट्ठाईस रुपए का लेवल अगर ये ब्रेक कर देता है आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस के अंदर, जो इसने यहां पर डायरेक्शन बना रखी है उसके हिसाब से शायद ये कर सकता है, तब आपको यहां पर और भी ज्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है। क्योंकि अप ट्रेंड के बाद में अगर ट्रिपल टॉप बॉटम या फिर हेड एंड शोल्डर फॉर्म हो जाए तो यहां से गिरावट मानी जाती है नेकलाइन ब्रेक होने के बाद। तो नेकलाइन का जो लेवल है एक सौ अट्ठाईस रुपए पर है RAIN इंडस्ट्रीज का। अगर ये ब्रेक होता है तब बड़ी गिरावट दिखाई देगी, अदरवाइज अगर यहां से बाउंस बैक हो गया तो डेफिनेटली फिर आप वो टारगेट ले सकते हैं जो मैंने पहले सेटअप में यानी कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लाइन वाले सेटअप में आपको बताए थे। तो इस तरीके से RAIN इंडस्ट्रीज के अंदर आप ट्रेड ले सकते हैं। ये स्टॉक एफ एंड ओ में नहीं है, वोलेटिलिटी ज्यादा नहीं रहती, लेकिन अगर आप एक बिगिनर ट्रेडर हैं तो डेफिनेटली आपको फिर एफ एंड ओ वाले स्टॉक्स के अंदर या फिर एफ एंड ओ ट्रेड नहीं करना चाहिए। पहले कैश मार्केट के अंदर ही सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को समझ के ट्रेड करना शुरू करें, उसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेप के ऊपर एफ एंड ओ धीरे-धीरे समझते हुए अप्रोच करें और ट्रेड करें। तो मैं समझता हूं देखिए RAIN इंडस्ट्रीज में इस तरह की स्ट्रेटेजी आप अपनाएं, थोड़ा सा ऑब्जर्व करें कि कौन सा पैटर्न ये फॉलो कर रहा है एंड अकॉर्डिंगली दोनों ही चीजें मैंने आपको बता दी हैं।
आपको लॉन्ग साइड की ट्रेड लेनी है या फिर अगर हेड एंड शोल्डर कंफर्म होता है तो आपको शॉर्ट साइड की ट्रेड लेनी है। शॉर्ट साइड की अगर ट्रेड लेनी है तो क्या कुछ टारगेट होता है हेड एंड शोल्डर्स में, वो भी आपको पता होना चाहिए। जो ये टॉप हेड है इस नेक लाइन से लेके और इस हेड का टॉप जो होता है वो लेवल्स होते हैं इसके, वो बेसिकली डिस्टेंस होता है जो ये कवर करता है, यानी कि इस नेक लाइन के नीचे भी आप उतना ही टारगेट लेके चल सकते हैं अगर ये ब्रेक करता है 128 रुपीस के लेवल्स। तो ये वीडियो था देखिए technical setup Rain Industries Limited के ऊपर, जिसके अंदर यहां पर दो तरह के सेटअप मैंने आपको दिखाए हैं। आप चाहें तो डेफिनेटली इसके अंदर मूव बना सकते हैं अकॉर्डिंगली। तो इस वीडियो में देखिए इतना ही, मिलूंगा फिर आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।